भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में अवस्थित पड़ोसी देश म्यांमार से दलहनों का नियमित रूप से निर्यात जारी है। वहां अरहर, तुवर के नए माल की आवक शुरू हो गई है, जबकि उड़द की नई फसल की कटाई तैयारी अगले महीने से आरंभ होने की संभावना है। म्यांमार स्थित संस्था ओवरसीज agri ट्रेडर्स एसोसिएशन के नवीनतम आंकड़ों से पता चलता है कि जनवरी 2024 के दौरान देश से तिहत्तर हजार आठ सौ एक टन उड़द, तैंतीस हजार छः सौ एक टन मूंग एवं इकतीस हजार उनतीस टन तुवर का निर्यात हुआ। इसमें से उड़द तथा तुवर के अधिकांश भाग का निर्यात भारत को किया गया, जबकि मूंग का निर्यात चीन सहित अन्य देशों को हुआ, क्योंकि भारत में पिछले दो साल से मूंग के आयात पर प्रतिबंध लगा हुआ है। उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2023 की संपूर्ण अवधि जनवरी दिसंबर के दौरान म्यांमार से कुल मिलाकर सात लाख तेईस हजार छह सौ पचानवे टन उड़द का शानदार निर्यात हुआ। सितंबर दिसंबर 2023 में भी शिपमेंट की अच्छी गति बनी रही। प्राप्त आंकड़ों के मुताबिक म्यांमार से सितंबर 2023 में एक लाख दस हजार पाँच सौ सत्ताईस टन, अक्टूबर में चौहत्तर हजार सोलह टन, नवंबर में छियासठ हजार दो सौ अट्ठानवे टन तथा दिसंबर 2023 में तिरसठ हजार आठ सौ सत्ताईस टन उड़द का निर्यात हुआ, जबकि जनवरी में यह सुधरकर तिहत्तर हजार आठ सौ एक टन पर पहुंच गया। जहां तक तुवर का सवाल है तो जनवरी दिसंबर 2023 में म्यांमार से इसका कुल निर्यात दो लाख बावन हजार तीन सौ अठहत्तर टन दर्ज किया गया। वर्ष 2023 के अंतिम चार महीनों में आपूर्ति का ऑफ या लीन सीजन होने के कारण इसका निर्यात प्रदर्शन काफी कमजोर रहा। उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार म्यांमार से सितंबर 2023 में 12,260 टन, अक्टूबर में 3,574 टन, नवंबर में 3,126 टन तथा दिसंबर 2023 में 4,050 टन तुवर का निर्यात हुआ और लगभग यह सारा माल भारत को ही भेजा गया। जनवरी से नए माल की आवक शुरू हुई है और इसलिए फरवरी से इसका शिपमेंट बढ़ने की उम्मीद है। जनवरी में भी वहां से तीस हजार टन से अधिक तुवर का निर्यात हुआ। Bureau report, Market Times TV.